हेलो ब्यूटीफुल सोल्स, मैं प्रियंका वेलकम करती हूँ आपका मेरे चैनल माइंड्स मैजिक पे। क्या आपके साथ कभी भी ऐसा हुआ है कि आपका कोई डिज़ायर है, कोई ड्रीम है, जब आपके मन में आया है कि हाँ मुझे ये manifest करना है और आपने लोगों को जाके आपने शेयर किया है लोगों के साथ, क्लोज वंस के साथ जब ये बातें, तो उसके बाद आपको ये लगा हो कि आपका लेवल ऑफ एक्साइटमेंट हंड्रेड से लेके टेन पे आ गया है। क्या हुआ है आपके साथ कभी ऐसा? तो आइए जानते हैं इसका रीज़न क्या है। तो हमें क्या नहीं करना है जिसके कारण हमारा मैनिफेस्टेशन, हमारा, हमारे डिज़ायर्स, हमारे गोल्स हमारे लाइफ से दूर जाए। According to psychological studies, hundred percent, almost hundred percent of the people जिनके डिज़ायर्स और गोल्स वो चाहते हैं manifest करना, बट अगर वो लोगों के साथ शेयर करते हैं तो वो पूरे नहीं होते हैं। जी हाँ, वो पूरे नहीं होते हैं। इसका क्या रीज़न है? सबसे पहला रीज़न, जब हम किसी के साथ अपनी बात शेयर करते हैं तो हमें एक सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट आता है जब लोग हमें उसके लिए ऑनर करते हैं। लाइक like, जब हमें लोग ये फॉर एग्जांपल समझिए, आपने न्यू ईयर रेजोल्यूशन लिया है कि आपको इस साल 10 से 15 किलो वजन घटाना ही है। आपने अपने क्लोज वंस को जाके ये बात बताई, उन्होंने आपको अप्रिशिएट किया आपके डिसीजन के लिए। आपको जो सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट मिलता है ना, वो आपको रोता रोकता है एक्चुअली अपने गोल्स की तरफ हार्ड वर्क करने से, पैशनेटली उनको अचीव करने से। एक सेंस ऑफ अकम्प्लिशमेंट जो हमें मिल जाता है ना, वो हमें अपने गोल्स की तरफ उस लेवल पे हार्ड वर्क नहीं करने देता जो हमें करनी चाहिए, जिसको करके हम अपने गोल्स को अचीव कर सकते हैं। सबसे पहली बात ये। दूसरी बात, आप जिस भी इंसान के साथ अपनी बात शेयर कर रहे हैं, आपको नहीं पता आपके गोल्स और डिज़ायर्स को लेके उस इंसान की एनर्जी कैसी है, पॉजिटिव है या नेगेटिव है। आप जब अपने गोल्स को फुल्ली एक्साइटेड पॉजिटिवली किसी को बताते हैं, तब वो इंसान लाइक उस चीज़ पे बिलीव करता है, नहीं करता है, या सोचता है कि क्या पता ये कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, उसकी जो नेगेटिव एनर्जी होती है ना, वो यूनिवर्स में जाती है और वो आपकी जो एनर्जी है ना उसको रोकती है फुलफिल होने से। लाइक like, आप बहुत ज़्यादा पॉजिटिव है, बट सामने वाले के मन में ये है कि लगता नहीं है कर पाएगा, वो आपके मुंह पे तो नहीं बोलेंगे, लेकिन उनकी एनर्जी आपके गोल को लेके नेगेटिव है। ऐसे कई सारे लोगों की एनर्जी मिलके ना आपकी एनर्जी को दबा देती है और उसके बाद आपके गोल्स manifest नहीं हो पाते हैं। जस्ट फॉर एग्जाम्पल समझिए कि एक बबल है, जो बबल लाइक हम लोग बचपन में आ, मेले में जाते थे तो वो आ, सर्फ के जो बबल्स होते थे ना, वही समझिए एक बबल है, वो है आपका थॉट, आपका ड्रीम, आपका डिज़ायर।
अब सोचिए, उस बबल पे किसी भी इंसान की नेगेटिव एनर्जी एक कील की तरह काम करती है। किसी भी इंसान का नेगेटिव थॉट आपके डिज़ायर्स के रिलेटेड वो एक कील की तरह काम करता है। अगर हम उस बबल में वो कील चुभाएँगे तो वो बबल फटेगा ही ना। इनिशियल लेवल पे जो हमारा डिज़ायर होता है ना, वो बहुत वीक होता है। जब तक हम रेगुलरली पॉजिटिव थिंकिंग से, अपने एफर्ट से, अपने एक्शन से उसको मजबूत नहीं करते हैं, तब तक किसी भी और की नेगेटिव वाइब्रेशन इसको हार्म कर सकती है और वो आपके पूरे काम को बिगाड़ सकती है। अगर वही चीज़, अगर कोई सीमेंट की चीज़ है, जब हम रेगुलरली अपनी गोल्स और मैनिफेस्टेशन को लेके पॉजिटिव रहते हैं, किसी के साथ शेयर नहीं करते ताकि किसी की कोई भी एनर्जी उस चीज़ों पे इफेक्ट नहीं डाल सके, हम जब रेगुलरली पॉजिटिव अपनी एनर्जी देते रहते हैं अपने मैनिफेस्टेशन, अपने डिज़ायर्स, अपने गोल्स के ऊपर, तो वो धीरे धीरे मजबूत होती रहती है। अगर किसी सीमेंट के ब्रिक पे अगर आप कोई भी पिन चुभोएंगे तो क्या वो टूटेगा? नहीं। हमारे ड्रीम्स, डिज़ायर्स और गोल भी ऐसे ही होते हैं। जब कोई, जब वो मजबूत हो जाते हैं, जब हम, हमें बिलीव होने लगता है कि हम ये कर सकते हैं, हम एक्शंस लेते हैं उसके ऊपर, तो वो मजबूत हो जाता है। वो थॉट ही इतना मजबूत हो जाता है कि किसी की कोई भी नेगेटिव सोच उसको हैम्पर नहीं कर सकती है। उसी तरह किसी को बताने से किसी की एनर्जीज हमारे वाइब्रेशंस को, हमारे ड्रीम को बहुत ज़्यादा इफेक्ट करती है। तीसरी चीज़, जिस इंसान को आप बता रहे हैं उस इंसान का सेंस ऑफ बिलीव आपके गोल्स के ऊपर कैसा है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। जिसको आप बता रहे हैं अगर वो आपके गोल्स पे बिलीव नहीं करता है ना, तो वो गलत एनर्जी फेंकेगा जो बिलीव नहीं करने वाली है, और वो फिर आपकी एनर्जी को हार्म करेगी। समझ रहे हैं आप मेरी बात? जब हम किसी को बताते हैं कि हमारा ये गोल है, हमारी ये डिज़ायर्स है, अगर सामने वाला इंसान पॉजिटिव है उस और उस चीज़ पे बिलीव करता है तो आपकी एनर्जी और इंक्रीज़ होती है। और अगर वो इंसान कहीं ना कहीं उस चीज़ पे बिलीव नहीं कर पा रहा है, जो कि लोग ख़राब नहीं होते हैं, बट जो चीज़ फिजिकल रियलिटी में नहीं दिखती है वो लोगों को पॉसिबल ही नहीं लगती है, तो उस नेगेटिव बिलीव के कारण आप उस इंसान की नेगेटिव एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं जो रोकती है आपको आपके गोल्स की तरफ हार्ड वर्क करने से। समझ रहे हैं आप मेरी बात? और वो कहीं ना कहीं आपकी लिमिटिंग बिलीफ बन जाती है। सोचिए कि आपका कोई गोल है कि एक पर्टिकुलर जॉब को हासिल करना या कुछ वेट डिक्रीज करना या अपनी स्किन को और ब्यूटीफुल बनाना। अगर सोचिए लोगों ने आपको बोला कि नहीं यार ये तो आप नहीं कर सकते, बहुत मुश्किल है, बहुत टफ है, तो ये जो लाइन है ना, बहुत टफ है या मुश्किल है, ये आपके माइंड पे जाके बैठ जाती है और कहीं ना कहीं धीरे धीरे ये आपके बिलीफ सिस्टम को इफेक्ट करती है। और जैसा आप बिलीव करते हैं ना, आपकी रियलिटी वैसी ही होती है। तो आपसे एक बात कहती हूँ, कि अगर आपको अपनी लाइफ की गोल्स और डिज़ायर्स को आपकी फिजिकल रियलिटी बनानी है, आपको अचीव करना है उन चीज़ों को रियलिटी में अपने लाइफ में, तो प्लीज़ अपने गोल्स और डिज़ायर्स को किसी के साथ शेयर मत कीजिए, उन पे वर्क कीजिए। रेदर देन लोगों को बता के एनर्जीज इफेक्ट करे, वाइब्रेशंस को हिलाने की जगह उस एनर्जी को, उस पॉजिटिव वाइब्रेशन को अपने गोल्स और डिज़ायर्स की तरफ प्रोग्रेस करने में लगाइए, उसके फाउंडेशन को मजबूत करिए। बोलते हैं ना, किसी भी इमारत की नींव अगर सॉलिड होती है ना तो वो इमारत भी बहुत लंबे समय तक टिकी रहती है। उसी तरह अपने गोल्स और डिज़ायर्स के फाउंडेशन को इतना मजबूत करिए अपने थॉट प्रोसेस से, अपने अपने एक्शन से, उन कोशिशों से जिससे वो अच्छा और सच, वो सच में हो सकता है, उनको इतना मजबूत करिए ताकि किसी की भी एनर्जी, किसी की भी वाइब्रेशन आपके गोल्स को इफेक्ट ना कर पाए। अगर आप ऐसा चाहते हैं कि आपको किसी से कोई राय लेना है, कोई डिस्कशन करना है अपने गोल्स के रिगार्डिंग, तो आप अपने ऐसे किसी क्लोज व्यक्ति से डिस्कस कीजिए जो आपके गोल्स को समझते हों, उस पर बिलीव कर सकते हों और आपको सही सलाह दे सकते हों। आप नहीं जानते किस इंसान की वाइब्रेशन कैसी है आपके डिज़ायर्स को लेके, तो एकदम भी रिस्क मत लीजिए ताकि आपके गोल्स और मैनिफेस्टेशन सेक्रीफाइस हो। तो एक बात हमेशा ध्यान रखिए, जब तक अचीव ना कर ले किसी को नहीं बताइए, और अगर बिलीव नहीं होता तो बता के देखिए कितने गोल्स मैनिफेस्ट होते हैं। प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और मुझे सपोर्ट कीजिए। Thank you, love you all. Life is very beautiful. Life में कुछ भी इम्पॉसिबल नहीं है, everything is possible in this universe. हर जगह वो चीज़ है जो हम चाहते हैं, पर हमें हाथ बढ़ा के वो चीज़ लेनी होगी और हाथ बढ़ाने के लिए हमें चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा कि हमारा हाथ सही जगह पे जाए उस चीज़ को लेने के लिए। तो ये सब चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप अपने लाइफ में कोई पॉजिटिव चेंजेस लाना चाहते हैं तो this is the place for you. Please subscribe my channel and like my videos. Love you all.